बिहार पंचायतीराज विभाग का बड़ा खास निर्देश, बरसात से पहले सभी कुओं को करना है जीर्णोद्धार। पंचायत प्रतिनिधियों को दिया गया खास निर्देश और सभी जिलों को दिया गया है दिशा निर्देश। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम गांव की सरकार। गांव की सरकार में हम खबरें आपके लिए लेकर आते हैं, गांव पंचायत के विकास से जुड़ी खबरें, जानकारी जो आपको जानना जरूरी होता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे आग्रह है कि अगर अब तक हमारे चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। विश्वास है हमेशा आपके लिए गांव पंचायत से जुड़ी जानकारी युक्त खबरें आपको लेकर आपके लिए बीच आता रहता हूं। आपको हम पर विश्वास है और हमें आप पर विश्वास है कि चैनल को ज़रूर Subscribe अब तक कर लिए होंगे और नहीं किए होंगे तो अभी इसी वक्त जरूर कर लीजिए। नीचे वीडियो के नीचे लाल रंग से Subscribe लिखा हुआ है, Subscribe कलर का बटन है, उसको आप प्रेस कर दीजिए, बस आप हमारे एक सदस्य बन जाइएगा। तो चलिए खबरों की सिलसिला शुरू करते हैं। हालांकि कुओं का जीर्णोद्धार बिहार में शुरू हो चुकी है, सात हज़ार एक सौ पचास कुओं का किया जा चुका है जीर्णोद्धार, और लेकिन बहुत सारे कुएं अभी बचे हुए हैं, उसको बरसात से पहले जीर्णोद्धार करने की आदेश पंचायत प्रतिनिधियों को मिला है। जिला को खास दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। पंचायतीराज विभाग का कहना है कि बरसात से पहले सभी कुओं का जीर्णोद्धार कर दिया जाए। बताइए आपके गांव में कुओं का जीर्णोद्धार हुआ है कि नहीं? अगर नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हुआ है, कमेंट करके बताइए। अगर हुआ है तो बेहतर हुआ है कि नहीं, कि उसमें भी घालमेल हुआ है, और घालमेल हुआ है तो घालमेल करने वाले कौन व्यक्ति हैं। बरसात के पहले सभी चिन्हित सार्वजनिक कुओं का जीर्णोद्धार कर दिया जाएगा। इसको लेकर पंचायतीराज विभाग ने सभी जिलों को सख्त निर्देश जारी किया है। जल जीवन हरियाली अभियान के तहत आपको बताते चले कि जल जीवन हरियाली अभियान के तहत विभाग द्वारा कुओं का जीर्णोद्धार लगातार किया जा रहा है। इसके लिए बीस हजार कुओं को चिन्हित किया गया है। बीस हजार कुओं का होना है बिहार में जीर्णोद्धार। जिलों से विभाग को प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार बीस हजार में से अब तक सात हजार एक सौ पचास कुओं का जीर्णोद्धार कार्य पूरा कर लिया गया है। शेष में निर्माण कार्य फिलहाल चल रहा है। विभाग ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि बरसात के पहले हर हाल में सभी कुओं का जीर्णोद्धार कार्य को पूरा कर लें। बरसात के दिनों में निर्माण कार्य में बाधा आ सकती है। बताते चलें कि जल जीवन हरियाली अभियान के तहत सार्वजनिक कुओं का जीर्णोद्धार कार्य किया जा रहा है। भू जल स्तर को मेंटेन रखने के मकसद से कुओं का यानी कि मेंटेन रखने के मकसद से कुओं का जीर्णोद्धार किया जा रहा है। इसके तहत सबसे पहले कुओं को उड़ाही, देखिए अगर आपके क्षेत्र में कुओं की जीर्णोद्धार हो रहा है तो सबसे पहले कुआं की उड़ाही होनी है। ऊपर से प्लेटफॉर्म का निर्माण यानी कि जो गोलाकार बनता है, कुएं को लोहे की जाल से ढकने आदि कार्य किए जाने हैं। देखिए अगर आपके क्षेत्र में काम अगर कुएं का जीर्णोद्धार हो रहा है तो ध्यान दीजिएगा। लोग क्या करते हैं कि बस ऊपर से गोलाई बना देते हैं, प्लेटफॉर्म में बना देते हैं, रंग रोगन कर देते हैं और काम चला लेते हैं। लेकिन नहीं, सबसे पहले उस कुएं की उड़ाही करना है, गंदगी भी निकल जाएगी, पानी का जो सुर है वो भी उसमें भी काफ़ी इजाफा होगा, यानी कि जलस्तर बरकरार रहेगा। और दूसरा जो गोलाकार होता है, प्लेटफॉर्म बनता है, उसको भी बेहतर ढंग से बनाने का कार्य, रंग रोगन अच्छा होना चाहिए, यानी कि कुओं को देखने पर बेहतर अच्छा लगे। और कुएं के ढकने के लिए जाली, लोहे के जाली भी बेहतर लोहे की जाली बनाना है, ताकि उस पर लोग चहक भी जाएं तो टूटे नहीं, नहीं तो दुर्घटना होने की भी संभावना होती है। सबसे अधिक नालंदा में है दो हज़ार पैंसठ कुएँ। राज्य भर में बीस हज़ार कुओं को चिन्हित किया गया है। इनमें से सबसे अधिक दो हज़ार दो सौ पचास कुएँ नालंदा जिले में हैं। इसके बाद दो हज़ार पैंसठ पूर्वी चंपारण, एक हज़ार छः सौ तिहत्तर गया में, और बात अगर औरंगाबाद की कर लें तो एक हज़ार तीन सौ तेरह और एक हज़ार दो सौ संतानवे पटना में और एक हज़ार एक सौ छियानवे भागलपुर जिले में कुएं चिन्हित हुए हैं। सबसे कम अड़तालीस किशनगंज, उनचास अररिया, उनासी सुपौल और अट्ठासी मधुबनी जिले में कुएं को चिन्हित किया गया था। तो इस प्रकार से कुओं को जीर्णोद्धार, अगर आप आम जनता हैं तो प्रतिनिधियों को सहयोग करें, कुएं जो बना रहे हैं उनको सहयोग करें और बेहतर ढंग से कराएं। अगर आप जनप्रतिनिधि हैं तो कुओं को बेहतर ढंग से, क्योंकि उससे कई फायदे हैं। पूजा पाठ आदि में भी कुएं के जल का लोग उपयोग करते हैं और जल स्तर बना बरकरार रखने में भी कुओं की भूमिका है। तो महोदय, अगर आप कर्ज करवा रहे हैं तो किसी प्रकार के उसमें कोई गालमेल ना करें, लापरवाही ना करें, क्योंकि <clears throat> कुओं से सबको लाभ है। भले ही उससे आप पानी नहीं लेते हो, प्रत्यक्ष रूप से आपको फ़ायदा नहीं हो, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से आपको फ़ायदा होगा, जल स्तर बरकरार रहेगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।